हेलो फ्रेट गुड मानिग टोडेव आम जोगिंग टु कालकुलेट एवाद दायेक्ट इरेक्षन और इंडर डिर्टेशन परसेंटेज अप दो ब्लासफ़नेस बाइद कार्बोन रेट हमारा कार्बोन डेट जितना जा रहा है जो भी आपका फोलेट जा रहा है तो फोलेट हिसाब से जो भी कार्बोन आप बालांस करेंगे वह कार्बोन डेट जो भी चल रहा है पर टॉन होट मेटर से वह हिसाब से कितना डारेडेक्शन और कितना इंडारेडेक्शन हो रहा है आज आपको काल्क्रेशन करेखें बताऊंगा में लिए हमारा ब्रास्फणिस में इंडिया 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 निया परसेंट ज्याधा होना चाहिए जितना ज्याधा वगा उतना अच्छा है क्योंकि आपका सीओ का इटलेशन ज्यादा रहेगा तो आपका कोक्रेट काम हो जाएगा मैं यह को स्टीक उपर में करता है यह हमारा कितना फोलेट जा रहा है तो जितना आच्छा रहेगा उतना तो इसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा कितना है यह बताऊंगा आगे में जाके आपको यह करना पड़ेगा कि क्या करना होगा यह working से क्रिट हो 79 होगा तो आगे जाके में बताऊंगा आज आपको करना हो रहा है तो को को बागे हिशाब volunt पहले में पिछले वीडियो में बहुत सारे कार्बन लेके निकाला हूं तो वह साथ से मैंने बाकी पिछले वीडियो में सब चीज बता दिया हूं लड़ी मैं आपको यह कार्बन रेट लेके बता हूंगा और कार्मन रेटा हूं और करने प्रन में कितना अउक्सियन लग रां तो इंव पीछले वीडियो में बता हूं आप जो भी नहीं देखे कि अतो जाया के कार्बन रेट जो है कि शुचिए कि 550 जा रहा है केजी पर टॉन आप होट मेटाल तो इसमें कार्बन रेट जो है मैं निकाल हूँ आप भी निकाल सकते हैं कार्बन बालांस करके तो फोर हंड्रेट टॉन्टीवाइब केजी अब टॉन आप होट मेटाल और आपका एयार जो है कि एयार रेट पर टॉन आप मैं मैंने फिप्टी हंडर लिया हूं नॉर्माल विट्र क्यूंग है कि पर टॉन आप होट मेटल है और इसमें ऑक्सीजेन रेट जो है 1500 से पहले आपको निकाल के बता था बताया था ओहें थ्री हंड़ेट फिप्टेन आप प्रोंगे आपसर से लिए निकल सकते हैं नॉर्माल मेटल क्यों है और टॉन आप होट मेटाल के जी निकालेंगे तो कितना होगा ऑक्सिएन रेट इन केजी कैसे निकालेंगे पहलों मैं पीछले वीडियो भी निकाला हूं आप देख सकते हैं मैं इतना सौर्टर के आपको बताऊंगा बाकि आप लोग पहले वीडियो में तो कर चुका हूं आप वह सबसे निकाल सकते हैं तो वह है 450 गेजी पारामेटर है यह परसेंटेज डारीडेसन निकालने के लिए यह सबसे यह जो पास पॉइंट ही यह बहुत इंपर्टांट है आप उसको अच्छा से निकाल देगे आपका ऑक्सिएंडेट केजिव करेंगे तो उसको 22.4 से लेके दिबाड़ करेंगे और उसका ऑक्सिएं दिकाल सकते हैं 450 केजी आप लोग पता है कि ऑक्सिएंड जो है मॉप्पुलार रोड जो है 22 केजी ऑफ ऑक्सिजेंड कार्पौन नीड कार्पौन नीड कार्पौन नीड कि चोहगीशी केजी 450 kg of oxygen, 450 kg of oxygen, carbon heat, 24 by 32, into 450, उसको निकालेंगे तो आएगा, 450, into 24, divided by 32, 337.5, approximately 338 kg, 330, 80 kg, 22.5, 32, into 450, उसको निकालेंगे तो 338 kg, उसको निकालेंगे तो 338 kg, यह रिक्वार पर डालेट डियर्शन, कारम रिक्वार, इक्वार, पर, डालेट डियर्शन, इक्वार टु, 338 kg, यह आपका रहा, तो इतना कार्पन चाहिए, हमको डालेट डियर्शन के लिए, कारमर लिक्वार पर डालेट डियर्शन, पर नो सरी, पर इंडर डियर्शन, 338 kg, ना डालेक्ट, इंडर डियर्शन, इंडर डियर्शन, 338 kg, तो 450 kg साब से, हमको अभी चाहिए, कितना, 338 केजी तो उतना चाहिए हमको इंड़ाड़ेशन के लिए तो फिर डार्ड़ेशन के लिए और डार्ड़ेशन के लिए कार्बोन इंड एक वार्ड़ेशन के लिए कितना तो टतल 425-338 केजी यह आपका आगया कि अगा कि फोर और टूंटी-फाइव माइनास त्रीन अदर खाती यह है त्टी सेवन केजी त्टी बिए यह है पिसले निजी यापका अपको चाहिए डार्ड़ेशन के लिए के लिए तो इंडिया उसके लिए कितना चाहिए था तो आप लोग को सब को पता है कि अब पता है कि सी प्लॉस हाप ओडू इसका मतलब क्या हुआ टूर्व केजी टूर्व केजी अपर कार्बॉन ओक्सिजन नीड इक वाटू शिटिन केजी अग्शन नीड केजी अग्वाट। अग्वाट इसका वाट इसका वाटूर्व प्लॉसेव नीड इसका वाटूर्व 87 16 by 16 into 87 divided by 12 यह होगा 116 116 kg अक्षम is 116 kg … लिट लिट इंक्षोग ..... वानंड़ शिस्टिन केजी अगय करिटिशंटीन केजी पर अधिसन केजी आपको में दिरबाता जायरा हम आपको कार्पन ओक्षिये निट आपको तो आपको अभी आप सोब के पता है कि थाउजन के लिए थाउजन के लिए जो भी वान टॉन के लिए जो भी हमारा एक फी राता है 94 परसेंट तो उसको निकालें कि 940 kg के लिए कितना अप्से लिए होता है मैं वह बता रहा हूं और 940 kg of IP और 940 इंटो 48 डिवादेड़ बाइ 112 परसेंट के लिए आपका आगिया 940 इंटो 48 डिवादेड़ बाइ 112 यह 402 402.8 यह आपका आगिया परसेंटेट पर डिवादेड़ बाता है तो यह आपका आगिया फॉर हं्डर्टपिक्री तो अभी पर्सेंटेज आप डाले डाइडेक्षान पर्सेंटेज हो नियुकाति है आपकटिमarta गाम recuperator दीक्वारी में आपकेवाच गरेए तो यह आपका आएगा, इन्टु परसेंटेज हो गया, तो यह आपका आएगा, तो यह आपका आएगा, तो बाकी जो बचा हंडेट से, वह आपका हो गया, हो गया, इन्टु परसेंटेज हो गया, तो यह कोक्रेट हिसाब से मैंने जो भी कोक्रेट आपका कारपुन रडिया था, 425 इसाब से मैंने निकाला हूं तो यह जो 71 निकाला है बहुत अच्छा है 80 तक भी आप ले सकते हैं तो आपका करता है कि अपका इटलाजेशन पर स्यों का तो इसलिए तो यह कोट्रेट इसाब से हमारा हो 71 आया करने इसाब से तो आप उसको और मिनिवाज करेंगे तो उतना आपका कस्ट बचाएगा पोलेट काम होगा तो अभी वेसली इटलाजेशन जो है यह बढ़िया रहेगा तो ब रएलिट एलिए टर आपकाशी जो होगा ट बड़ Özका कह जड़िए रहेगा आपकांद झालेशन जो है यह लगका करने प्राबदान जो है ऐले है भावावावावं एले नहारे डिए